Hi everyone, welcome back to Shalini classes. First of all, good evening to everyone. शुभ संध्या आप सभी को, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं फ्रेंड्स? होपफुली आप बहुत अच्छे होंगे, बढ़िया हैं, स्वस्थ हैं, मस्त हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और आप लोग की पढ़ाई भी अच्छे तरीके से बहुत बढ़िया चल रही होगी। आइए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। मैंने आप सभी को आज शिक्षण अधिगम के पेपर का ऑब्जेक्टिव 2019 का करवाया था और साथ ही साथ बाल विकास की क्लास का 2022 का ऑब्जेक्टिव प्रश्न करवाया था, जो कि आपके प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है। लास्ट टाइम में हमें जो चीज़ें काफ़ी बार आई हैं वो देखने वाले काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बढ़िया है, वही चीज़ों को रिवीजन करें मल्टीपल टाइम तो ज़्यादा अच्छा होगा। मैंने आपकी दोनों सीरीज अच्छे से करवाई और पूरा सिलेबस भी आपका ख़त्म किया, हर एक पॉइंट को बताया, समझाया, पढ़ाया। और आप लोग की मैंने कंप्यूटर की महामैराथन भी कर दी है, आपकी नेक्स्ट जो महामैराथन है वो आपको कल मिल जाएगी, ठीक है। आप सभी को आप सभी को टाइम पर आके देखना है, पढ़ना है, सीखना है। फिर कोई प्रॉब्लम होती है तो आपको उसको कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ लेना है। चलिए आइए, आप जुड़े शालिनी क्लास साथ। आप में से कोई पहली बार आया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, जितना हो सके उतना शेयर करिए चैनल के बारे में सभी दोस्तों को बताइए। कोई प्रॉब्लम है तो आपको कमेंट बॉक्स मुझे पूछना होगा। आज जानेंगे यहाँ पर ये शिक्षण अधिगम के क्वेश्चन हम करेंगे, जो कि आपका दूसरा पेपर है। पचास नंबर का यह पेपर है, पच्चीस नंबर आपको पास करने हैं, चालीस प्रश्न आपको आएगा इसमें। और यह पेपर आपके 2022 बैच का है, लेटेस्ट ईयर का पेपर हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे क्या चीज़ें इसमें दी गई हैं और कैसे संबंधित क्वेश्चंस हमको आए हुए हैं और इस बार आने की संभावनाएं हैं। ये देखिए आपका पेपर का पूरा पैटर्न, दो घंटे का टाइम इंटरवल, सारी चीज़ें हैं। सबसे पहला वस्तुनिष्ठ प्रश्न से शुरुआत होती है, जिनकी जो संख्या है वो टोटल पंद्रह होती है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है ब्लूम के अनुसार, ब्लूम टेक्सनो टेक्सोनॉमी, ठीक है, ब्लूम की टेक्सोनॉमी है जो कि आपको डीएलएड थर्ड सेमेस्टर में देखने को मिलेगी। थर्ड सेमेस्टर का पेपर आपके फर्स्ट सेमेस्टर में पूछा गया। ये यही दिक्कत है कि चीज़ें आउट ऑफ करते हैं। आउट ऑफ का मतलब ये है कि डीएलएड का ही रहता है, लेकिन आगे पीछे लेवल बढ़ा। ये डीएलएड थर्ड सेमेस्टर के एजुकेशन पेपर फर्स्ट में शैक्षिक मूल्यांकन का टॉपिक है जो कि आपके फर्स्ट में पूछा जा रहा है, थर्ड का है ये टॉपिक। क्या कर सकते हैं, कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें आपको आती हैं जो कि आपको हेर फेर करने में दिक्कत होती है, गलत बच्चे कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि है ही नहीं सिलेबस में, लेकिन इन्होंने दे दिया है। ब्लूम के अनुसार ब्लूम के अनुसार शिक्षण के उद्देश्य क्या हैं? ज्ञानात्मक उद्देश्य, भावात्मक उद्देश्य, क्रियात्मक उद्देश्य और उपयुक्त सभी। ब्लूम की एक टेक्सोनॉमी है और उस टेक्सोनॉमी में इन्होंने काफ़ी जो है चरण दिए हुए हैं, सभी चरण का अपना महत्व है और उन चरण में भी सब चरण हैं। तो यहाँ पर आपके लिए ब्लूम की टेक्सोनॉमी के अनुसार जो शिक्षण के उद्देश्य हैं, हम ब्लूम की टेक्सोनॉमी को छोड़ देते हैं, शिक्षण के उद्देश्य पे ही टारगेट। अभी आप जैसे ये प्रश्न है, इस तरीके से आपको संभवतः बहुत सारे प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं इस सेमेस्टर में आगे पीछे। तो आप उस क्वेश्चन में से जैसे पूछा जाए, मान लीजिए ये इतना काट दिया जाए और कहा जाए कि शिक्षण के उद्देश्य देखिए, तब आपको शिक्षण के उद्देश्य में कोई दिक्कत नहीं होगी, आप उपयुक्त सभी टिक टिक कर देंगे, कर देंगे ना। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहें और उपयुक्त सभी का ऑप्शन है, कुछ चीज़ें आप पढ़े हैं, तो आप फिर जो है उस वक्त बिना किसी डिसीजन के आप ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं और इस तरह देखने को मिलेगा। जब ये 22 में आया हुआ है, आउट ऑफ है, तो अब की बार भी आने की संभावनाएं हैं, ठीक है। तो ब्लूम के अनुसार शिक्षण के उद्देश्य क्या है? पहला ऑप्शन ज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक, उपयुक्त सभी। तो पहले का हम सभी को मालूम है कि फोर्थ ऑप्शन क्लियर होगा, जहाँ पर ज्ञान की भी चीज़ें हमारे उद्देश्य तक आएंगी, भावात्मक चीज़ें भी इसमें इन्वॉल्व होंगी और क्रियात्मक चीज़ें भी इसमें इन्वॉल्व होंगी। आगे बढ़िए, एक नंबर आपको मिल गया। दूसरा, साविद्या या विमुक्ति शिक्षा का उद्देश्य किस विचारधारा का मानना है? ये आपके DELED 2nd semester के एडुकेशन पेपर 2 से क्वेश्चन पूछा गया है। दोनों क्वेश्चन दोनों ऑटो सिलेबस है, आप चेक कर लीजिए, क्रॉस करके देख लीजिए, आपको ये आपको मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल अभी चेक करने में टाइम वेस्ट करने से अच्छा है कि चीज़ों को समझिए कैसे आपको करना है। आपसे कहा रहा है, कह रहा है कि साफ विद्या या विमुक्ति शिक्षा का उद्देश्य किस विचारधारा का, तो आदर्शवादी, प्रकृतिवादी, प्रयोजनवादी, अस्तित्ववादी। तो आप यहाँ पर कह सकते हैं सारे प्रकृतिवादी से, प्रकृति की चीज़ों से कोई यहाँ पर बात नहीं है, प्रयोजन की बात नहीं है, अस्तित्व, ये आदर्शवादी है, ठीक है। आपका पहला ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। इसी के साथ आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है गेस्टाल्ट, ये आपके सिलेबस से है, ठीक है। गेस्टाल्ट, गेस्टाल्ट मनोविज्ञान, गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित शिक्षण जो सूत्र डिपेंडेंट है, इस पर निर्धारित करके बनाया गया वह क्या है? पहला ऑप्शन सूक्ष्म और स्थिर, ज्ञात से अज्ञात, पूर्ण से अंश और विशिष्ट से सामान्य की ओर। तो तीसरे में प्रायः आप क्या उपयुक्त तो सही लग रहा है आपको कि गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिकों के द्वारा जो सिद्धांत है या मनोवैज्ञानिक की चीज़ें हैं वो क्या हैं। तीसरे का राइट ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा? तो यहाँ पर गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित जो शिक्षण सूत्र है वो पूर्ण से अंश की ओर है, ठीक है। जहाँ पर पहले पूरी कंप्लीट चीज़ को, पूरी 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 प्रकृति को या पूर्ण आकृति को रखा जाता है, फिर उनके छोटे छोटे खंडों को जो है आपको देख रहे हैं कि बनता है, चाहे कोई सामान हो, मूर्ति हो, कुछ भी हो, फिर उसके बाद, ठीक है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। शिक्षण एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया या कथन किसका है? जॉन ड्यूवी साहब का, रेमंड का, एंडरसन का। इसमें भी एक ऑप्शन शायद मिसिंग है, कुछ ऊपर नीचे है। फिलहाल जो हमारा आंसर है इस क्वेश्चन का वो हमारे पास है, इसलिए हमें बहुत परेशान नहीं होना है। शिक्षण एक त्रिध्रुवीय प्रक्रिया है, ट्राइपोलर है, तो वो प्रोसेस है, उसमें क्या चीज़ें हैं, क्या कथन किसका है, किसने यह स्टेटमेंट कही है? तो राइट आंसर है जॉन ड्यूवी। ऑप्शन 1 फोर्थ का जिन्होंने बताया उनका करेक्ट है, और अब तक के मिला के उनको मिलते हैं 4 नंबर। आगे बढ़ते इसी के साथ नेक्स्ट पांचवा, संप्रेषण शब्द की उत्पत्ति किस लैटिन के भाषा से? कम्युनिकेशन है, आपके सिलेबस में मेंशन किया गया है, पहले ही चैप्टर में है। तो ये इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? कम्युनिस, कम्युनिकल, कम्युनिकेशन और इनमें से कोई नहीं। सबसे एक चीज़ तो ये है कि कभी-कभी यह शब्द पूछता है तो कभी-कभी किस भाषा से वह पूछता है। तो भाषा जो है वो लैटिन है, लेकिन जो वो शब्द है प्रायः जिनका प्रयोग करके बनाया गया वह क्या है? तो फिफ्थ का राइट आंसर पहला ऑप्शन आप सभी में से जिन स्टूडेंट ने चूज़ किया उनका करेक्ट है। कम्युनिस्ट शब्द के लैटिन भाषा के कम्युनिस्ट शब्द से मिलकर बना हुआ है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और देखते हैं छठा क्वेश्चन, संप्रेषण के प्रकार होते कितने? ये दो प्रकार, चार प्रकार, एक प्रकार, तीन। ये एक नंबर का प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। तो संप्रेषण के दो प्रकार होते हैं, शाब्दिक और अशाब्दिक संप्रेषण। तो सिक्स्थ में दूसरा ऑप्शन चूज करने वाले सभी स्टूडेंट का क्वेश्चन करेक्ट है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। प्रोजेक्ट पद्धति के जन्मदाता कौन है? Froebel option one, Montessori option two, Kilpatrick option three, Pestalozzi option चार। प्रोजेक्ट पद्धति के जन्मदाता कौन है? तो राइट आंसर सेवन्थ का यहाँ पर एक ऑप्शन करेक्ट है, वो है किलपैट्रिक। ठीक, कहीं कहीं आपको किक पैट्रिक, ये ला की जगह आपको का दिखेगा, किक पैट्रिक भी दिखेगा। ठीक है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, अलग अलग लोगों ने अलग अलग नाम लिखे हैं। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ सात प्रश्न हमने कर लिया और सात मिनट भी हो रहा है। मिनट और क्वेश्चन बराबर बराबर चल रहे हैं। उम्मीद है कि क्लास पसंद आएगी। क्वेश्चन आपके सिंपल है, रिवीजन आपको करना है, लाइक करना बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि मंदिर में आना है तो घंटी ज़रूर बजाना है। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ एट्थ देखते हैं। निम्नलिखित में से निम्न में से शिक्षण का सामान्य सिद्धांत नहीं है। आपको कुछ सारे सिद्धांतों के नाम दिए और कह रहा है कि कोई इनमें से एक नहीं है। क्रियाशीलता का सिद्धांत नहीं है, रुचि का नहीं, नियोजन का नहीं है, परिणाम परिमाण का सिद्धांत नहीं है। तो हमने शिक्षण सिद्धांत, शिक्षण सूत्र को बहुत बार पढ़ा, उनसे संबंधित बहुत सारे बहुविकल्पी, लघुत्तरीय, अतिलघुत्तरीय प्रश्नों को भी देखा। तो क्या इसमें कोई चीज़ ऐसी है जो नहीं है? तो निम्न में से शिक्षण के समान सिद्धांत जो नहीं, वो परिमाण का कोई सिद्धांत नहीं है। बाकी शेष उपरोक्त जितने आपको दिए गए सभी के सभी आपके सही हैं। नेक्स्ट नाइन्थ प्रश्न यहाँ पर देखिए आपसे क्या कहा जा रहा है। कल्पना और तर्क शक्ति का विकास किस शिक्षा प्रविधि के माध्यम से होता है? कल्पना, इमेजिनेशन, तर्क, रीजनिंग, ये जो दोनों पावर है इनका आप डेवलपमेंट किस प्रविधि, किस टेक्निक के माध्यम से कर रहे हो? व्याख्यान प्रविधि, प्रश्नोत्तर, खेल, कहानी। तो नाइन्थ का जो प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है इसके लिए आपका एक क्वेश्चन सही है, वो है कहानी प्रविधि। जहाँ पर क्योंकि बच्चों को कहानियों के द्वारा उनकी कल्पना को सृजित किया जाता है, वो कल्पना देखते हैं, उनको लिखते हैं या उनको कहानी के द्वारा वर्णन करते हैं। तो और तर्क भी इसमें हम कभी-कभी बीच में ऐड कर सकते हैं क्योंकि इसमें एवं लिखा हुआ है। तो नाइन्थ क्वेश्चन के लिए फोर्थ ऑप्शन जिन स्टूडेंट चूज़ किया उनका करेक्ट है। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आज का दसवां प्रश्न।
सुकराती प्रविधि किसे कहते हैं? सुकराती प्रविधि क्या होती है? कहानी प्रविधि होती है, उपयोग होती है, प्रयोग होती है, प्रश्नोत्तर होती है, विश्लेषण होती है। जो सुकराती प्रविधि है वह क्या होती है, उसको हम क्या कहते हैं, वो क्या है? तो टेंथ का जो राइट ऑप्शन है सुकराती प्रविधि को लेकर जो भी बातें हैं, तो करेक्ट आंसर बताइए क्या होगा, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? तो टेंथ के लिए आप सभी में से तीन तीसरा ऑप्शन प्रश्नोत्तर प्रविधि जिन्होंने चूज़ किया वो सही। आपके अभी तक मैंने कितने प्रश्न करवाए? टोटल दस प्रश्न करवाए। तो क्या आपको दस में से दस मिला? उम्मीद है कि दस में से आठ ज़रूर मिला होगा। दो क्वेश्चन हो सकता है जिन्हें याद होगा, ठीक है, नहीं याद होगा तो दो क्वेश्चन दो नंबर तो आपने आगे पीछे कुछ भी किए होंगे, लेकिन दस में से आपको प्रायः आठ नंबर ज़रूर मिले होंगे, क्योंकि दो ही क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस थे, बाकी शेष क्वेश्चन आपके सारे आपके सिलेबस से मिल रहे हैं। तो बहुत तो नहीं आएंगे कि सोचिए कि सारे आउट ऑफ आएंगे, लेकिन एक दो तो देखने को मिल जाते हैं इर्द गिर्द, ठीक है। तो हम अपवाद स्वरूप मान के कर लेंगे जैसा भी होगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। शिक्षक केंद्रित शिक्षण में शिक्षा का केंद्र बिंदु कौन होता है? जो शिक्षक केंद्रित, जिसमें टीचर सेंटर पढ़ाई के बारे में, चाइल्ड सेंटर और टीचर सेंटर दो चीज़ें हैं। तो जिसमें टीचर सेंटर्ड है उसमें कौन सेंटर में है? शिक्षक होता है। शिक्षक सर्वोपरि होता है, शिक्षक की सारी बात मानी जाती है, उसके द्वारा शारीरिक कथन को किया जाता है, विद्यार्थी, प्रधानाचार्य और पाठ्यक्रम। तो ये जो केंद्रित शिक्षा की बात है, चाहे वो शिक्षण हो चाहे वो बालक की हो, तो बालक में क्या होता है कि सर्वोपरि केंद्र का मेन बिंदु जो होता है बालक होता है। बालक जो चीज़ कहता है वो किया जाता है, उसके अनुसार क्या है। शिक्षक में शिक्षक सर्वोपरि होता है, फिर शिक्षक के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें चलती हैं। शिक्षक जो कहता है जैसे कहता है हमको उसी के अनुसार कार्य को वहाँ पर करना होता है। तो यहाँ पर आपका इलेवेंथ में पहला ऑप्शन करेक्ट है जिन्होंने बताया। नेक्स्ट देखिए, सूक्ष्म शिक्षण पद्धति के जन्मदाता कौन है? D L N, Skinner, B K Pasi और रायबन। सूक्ष्म शिक्षण माइक्रो टीचिंग आपके सिलेबस में दिया गया है पीछे के चैप्टरों के आसपास में। तो जो सूक्ष्म शिक्षण माइक्रो टीचिंग के जन्मदाता हैं कौन? तो यहाँ पर इनका नाम राइट आंसर है डी डी एल एन, ठीक है, ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं, एक अच्छा प्रश्न है। सूक्ष्म शिक्षण की जो साइकिल एक फिगर बनती है छत्तीस मिनट वाली, वो आपको ध्यान रखनी है, क्या कौन से स्टेप में कहाँ पर क्या आता है। वो साइकिल कभी-कभी बनाने को आपको लघुत्तरीय वाले प्रश्न में आ सकती है, या वो प्रश्न पूछा जाए तो आप उसको नंबर लेने के लिए दूसरे बच्चे से अच्छा लिखने के लिए स्वयं आप उसको चित्र खुद बना सकते हैं। तो छोटा सा चित्र है जो कि आप पेंसिल से या पेंसिल से या ब्लू ब्लैक पेन से भी ड्रॉ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, नंबर अच्छे मिल जाएंगे। नेक्स्ट आइए, पाठ प्रस्तावना कौशल का आधार बिंदु क्या? आधार का मतलब बेस, पिलर। जब पाठ प्रस्तावना कौशल का आपने शिक्षण कौशल के बारे में भी आपने पढ़ा है शिक्षण अधिगम में, तो पाठ प्रस्तावना कौशल का जो आधार बिंदु है वह क्या है? पाठ्यक्रम है, पूर्व ज्ञान होता है, और दो ऑप्शन और ज़रूर दिए होंगे, नहीं है फ्रेंड्स, इसमें सिर्फ दो ही ऑप्शन है, कुछ ऑप्शंस मिसिंग हो गए क्योंकि मैंने जल्दी में थोड़ा सा नोट्स बनवाया टीम मेंबर से बोल के, ठीक है। हम्म, चलिए कोई बात नहीं। तो हमारा जो इसका आंसर है वो इसमें ज़रूर है। पाठ प्रस्तावना कौशल का जो आधार बिंदु है जिसके ऊपर सारी चीज़ें डिपेंड होती हैं या उसके बेस पर आगे की भूमिका निभाई जाती हैं, वो पाठ प्रस्तावना पूर्व ज्ञान से होता है। हम पहले पूर्व ज्ञान को जांचते हैं कितना है क्या है, उसके बेसिस पर निर्णय लेके फिर आगे समर्थन करते हैं और आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं या आगे सिखाने का करते हैं। तो पाठ प्रस्तावना कौशल में पूर्व ज्ञान जो है बहुत महत्वपूर्ण है सभी स्तर के बच्चों के लिए, खासकर छोटे बच्चों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। नेक्स्ट देखिए, व्याख्यान विधि में छात्र बने रहते हैं। व्याख्यान विधि जब होती है, व्याख्या एक्सप्लेनेशन होता है, तो बच्चे कैसे रहते हैं? मूक हैं, एकदम चुपचाप, सक्रिय रहते हैं, कुछ निष्क्रिय रहते हैं, क्या करते हैं? तो जब कभी भी आपने देखा है कि व्याख्यान विधि होती है तो बच्चा निष्क्रिय रहता है, वो सिर्फ कथा जैसे सुनता रहता है, उसको उसकी कोई प्रतिक्रिया नहीं रहती। अगर कुछ पूछा गया तो ठीक, नहीं तो वो सिर्फ टीचर को देख रहा है तो सुन रहा है, बाहर देख रहा है तो सुन रहा है, सुनता रहता है, उसकी कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं होती है। तो बच्चा जो है वो निष्क्रिय रहता है और फिर ऐसे बच्चे जल्दी सीखते नहीं। बड़े लोगों के लिए अच्छी होती है, छोटे बच्चों की कक्षा में या उतनी उपयुक्त नहीं कहलाई है। नेक्स्ट आइए, अधिगम का अर्थ है। अधिगम का अर्थ क्या है? प्राप्त करना, सीखना, व्यवहार और उपरोक्त सभी। अधिगम का जो एक अर्थ है वह क्या है बताइए। आपसे पूछा जाए आप इतना शिक्षण अधिगम अधिगम पढ़ रहे हैं तो अधिगम से क्या मतलब है, आप क्या तात्पर्य रख रहे हैं, क्या समझ रहे हैं? तो अधिगम के अगर हमसे अर्थ की बात कर रहा है तो राइट आंसर आपका यहाँ पे उपरोक्त सभी होगा, जहाँ पे आपका एक लक्ष्य प्राप्त करना, उस एम तक पहुँचना, उस गोल तक जाना है, कुछ सीखना है, व्यवहार में कुछ चेंजेस ले आना है, कुछ वैसी प्रतिक्रियाओं को ऐसी परिस्थिति के अनुसार व्यक्त करना है जो कि आपके अधिगम के द्वारा आती है। क्योंकि आपको सिखाया जाता है कि आपको कैसा करना है, दुख के समय दुख, सुख के समय सुख, परिस्थिति को सामंजस्य कैसे डालना है, बैलेंस कैसे करना है, क्या क्या प्रतिक्रिया इस समय देनी होगी, कैसे निवारण करना होगा, चुनाव कैसे करना होगा, समस्या का समाधान कैसे करना होगा, सबको साथ लेकर चलना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हमको अधिगम में दिन प्रतिदिन कुछ ना कुछ नया चैलेंज के साथ सिखाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं इसके आगे का जो पूरा पेपर है वो तो मैं पूरे पेपर के साथ सॉल्व करवाऊंगी। आज मेरा सिर्फ टारगेट था कि मैं सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके पेपरों के करवा दूं ताकि वो आपका एक सेक्शन हो जाए और फिर मैं आपको पूरे पेपर का रिवीजन करवा दूंगी, जहाँ पूरा मैंने सोल्यूशन चालीस का पूरा सॉल्व किया हुआ है, मैं करवाऊंगी। तो आपकी चीज़ें हैं, रिवीजन आपने किया है, आप कर रहे हैं, सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। तो चलते हैं, मिलते हैं। कोई बच्चा कमेंट बॉक्स में कहता है मैम आप लास्ट में जो स्माइली बनाती हैं मुझे बहुत पसंद है, <laughs> मुझे अच्छा लगा होगा कमेंट पढ़ के, thank you. चलिए मिलते हैं फिर फ्रेंड्स, कोई दिक्कत होगी तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। आप लोग की जो और क्लासेस है वो टाइम पर शेड्यूल रहेंगी। आपकी शाम की चार बजे की क्लास यहाँ पर मैंने की, तो आपको ये क्लासेस आपकी हो गई है। अब आपकी आपके थर्ड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट सीनियर्स हैं उनकी होगी, और उसके बाद संभवतः जहाँ तक है कि नौ बजे मैं आपकी क्लास को फिर शेड्यूल करूँगी और जहाँ आपको संबंधित चीज़ें ज़रूर बताऊँगी। और मैं पचास नंबर के पेपर पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करूँगी अब, ठीक है। और आपकी मैथ का जो सेक्शन के सवाल है वो मैंने कम्युनिटी पोस्ट में आज कई सारे सवाल आपको वहाँ पर दिए हुए थे, तो उसमें आंसर्स भी थे, तो आप सभी अगर नहीं देखे तो संभवतः उसको जाकर ज़रूर से करें। वहाँ पर आपको सोल्यूशन भी सही कौन सा है वो बताया गया और सवाल भी आपको दोनों चैनलों की कम्युनिटी पोस्ट में दिया गया है, तो उस तरह के क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। और मैथ के कुछ क्वेश्चन जो आप लोग के बोल रहे हैं कमेंट बॉक्स में वो आपको मैं चीज़ शेड्यूल कर रही हूँ, थोड़ा सा तबीयत नहीं ठीक नहीं कर पाई, लेकिन कोशिश है कि हर चीज़ करने का प्रयास करूँ, सिखा दूँ। वैसे मैंने सब पढ़ाया है तो आप लोग वो वीडियो जाके पुराना से फिर से देख लीजिए तो काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon, best of luck.